दोस्तों, अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट ख़त्म हो गया है या इंटरनेट नहीं है तो देखिए, चाहे आपका लैपटॉप हो या आपका फ़ोन हो, आप किसी दूसरे से नेट नेट यूज़ कर सकते हैं दूसरे के फ़ोन से, तो उसको हम बोलते हैं हॉटस्पॉट के ज़रिए। तो देखिए, हॉटस्पॉट के ज़रिए जब हम नेट चलाते हैं तो जिस बंदे का हम ने, नेट यूज़ करेंगे उसका पासवर्ड पता होना चाहिए। तो देखिए, हॉटस्पॉट का पासवर्ड कैसे पता करते हैं वो सभी मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हॉटस्पॉट का पासवर्ड पता करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर आना होगा। तो देखिए, यहाँ मेरे फ़ोन की सेटिंग यहाँ पर है, इस पर मैं क्लिक कर दूँगा। इस पर क्लिक करने पर यहाँ देखिए, ये आपको दिखेगा हॉटस्पॉट, पर्सनल हॉटस्पॉट। किसी किसी फ़ोन में हॉटस्पॉट लिखा होगा, वाईफाई हॉटस्पॉट लिखा होगा, तो इसके अंदर चलते हैं। इसके अंदर चलने पर आपको यहाँ पर पासवर्ड कॉन्फ़िगरेशन जो दिख रहा है इसके अंदर आ जाना है। पासवर्ड कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जब आ जाएंगे तो आप यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी, ये पासवर्ड यहाँ पर ये है। तो इस पासवर्ड का यूज़ करके आप या तो नेट किसी दूसरे को दे सकते हो, अपने फ़ोन से दूसरा कोई चलाना चाहता है, या किसी दूसरे के फ़ोन में से आप अपने फ़ोन में नेट चलाना चाहते हो तो उसका हॉटस्पॉट का पासवर्ड देख लीजिए। तो इस तरीके से देख सकते हैं। और देखिए, और मैं आपको बता दूँ कि किस तरीके से हम वाईफाई का हॉटस्पॉट का पासवर्ड हम पता कर सकते हैं। तो देखिए, नीचे से फ़ोन को स्वैप करिए। जब ये ऑप्शन आते हैं, किसी किसी फ़ोन में ऊपर आते हैं, देखिए ये वीवो का फ़ोन है, इसमें नीचे आ रहे हैं। तो यहाँ आप देखिए हॉटस्पॉट कहाँ पर है, वाईफाई हॉटस्पॉट यहाँ देखिए ये रहा। तो इसको मैं देखिए होल्ड कर लूँगा। जैसे ही मैं इसको होल्ड करूँगा तो यहाँ पर आपका पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन ये खुल जाएगा। या तो आप फ़ोन की सेटिंग के अंदर जाकर पता कर सकते हैं, या फिर आप वहाँ पर होल्ड कर लीजिए तो ये पॉपअप विंडो खुल के आ जाएगी। यहाँ से आप पासवर्ड कॉन्फ़िगरेशन में हॉटस्पॉट का पासवर्ड देख सकते हैं। तो हॉटस्पॉट के पासवर्ड की ज़रूरत कब पड़ती है, नेट चलाने की ज़रूरत कब पड़ती है, देखिए मैं आपको सिंपल तरीके से बता दूं। अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट नहीं है, डेटा ख़त्म हो गया है, तो किसी दूसरे बंदे का नेट आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में नेट है और अपने फ़ोन के आप फ़ोन के नेट से अपने लैपटॉप में नेट चलाना चाहते हो तो देखिए हॉटस्पॉट ऑन कर दीजिए और लैपटॉप में आप अपने इसका पासवर्ड एंटर कर दीजिए, तो आपके फ़ोन से ही आपके लैपटॉप में भी इंटरनेट चल जाएगा।